Hello friend, welcome to my channel. आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए फ्रेंड हम आस्तीन की लंबाई नाप लेंगे। तो फ्रेंड हमारी आस्तीन की लंबाई साढ़े ग्यारह इंच है। अब हमें आस्तीन के कपड़े को बीच में से दो भागों में कट कर लेना है। तो फ्रेंड हमने आस्तीन के कपड़े को बीच में से दो भागों में कट कर लिया है। इसे कट करने के बाद अब हम इसे फोल्ड करेंगे और आस्तीन में डिज़ाइन बनाने के लिए एक लंबा सा चौड़ा सा बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई हमारी आस्तीन की लंबाई के बराबर होनी चाहिए और हमारी बकरम की चौड़ाई फ्रेंड साढ़े चार इंच है। अब हम बकरम को ऐसे फोल्ड करेंगे। बकरम में टिक लगाने के लिए फ्रेंड बकरम को हम ऐसे घुमा लेंगे। अब हमें यहाँ से एक इंच की चौड़ाई नापनी है, तो यहाँ से हम एक इंच की चौड़ाई नापेंगे और एक इंच की चौड़ाई पे टिक लगा लेंगे। अब जहाँ पे हमने टिक लगाया है वहाँ से हमें एक बराबर में लाइन अप करना है। तो हमें ऐसे लाइन अप करना है एक बराबर में। लाइन अप करने के बाद अब हमें फ्रेंड यहाँ से एक इंच की लंबाई नापनी है और टिक लगानी है। तो यहाँ पे हम एक इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। अब हम ढाई इंच की लंबाई नापेंगे। तो यहाँ से हमें ढाई इंच की लंबाई नापनी है। अब हम यहाँ पे टिक लगाएंगे। अब हमें यहाँ से हाफ इंच की लंबाई नापनी है। तो यहाँ पे हम हाफ इंच की लंबाई नाप के टिक लगा लेंगे। अब हम इसके ऊपर ढाई इंच की लंबाई नापेंगे और यहाँ पे टिक लगाएंगे। इसके ऊपर हाफ इंच की लंबाई नाप कर टिक लगा लें। फिर यहाँ से हम ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। अब हम फ्रेंड जहाँ जहाँ पे हमने टिक लगाया है वहाँ वहाँ पे हमें ऐसे लाइन अप कर लेना है। ये वाला हमारा ढाई इंच का टिक है, इसके बगल में जो टिक है ये नहीं है। अब फ्रेंड हमें इसमें डिज़ाइन बनाना है, तो हार्ट शेप में हम इसमें ऐसे डिज़ाइन बनाएंगे। ऐसे आपको ऊपर से हार्ट शेप में डिज़ाइन बनाते हुए नीचे की साइड में ज्वाइंट होना है। सारे डिब्बे में फ्रेंड इसी तरीके से हम हार्ट शेप में डिज़ाइन बना लेंगे। डिज़ाइन बनाने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग करनी है। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड हम सारे हार्ट शेप की डिज़ाइन की कटिंग कर लेंगे। डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद फ्रेंड हमारा डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। इसे आपको इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देना है। तो फ्रेंड इसे हमने कपड़े पे चिपका दिया है। अब सेम साइज़ का हम दूसरा कपड़ा लेंगे, जो हमारा बकरम वाला डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी साइज़ का हमें कपड़ा लेना है। अब ऐसे बकरम के नीचे के साइड में कपड़े को लगाकर अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो हार्ट शेप में जो हमारा डिज़ाइन है उसके बीच में हमें ऐसे सिलाई चलाना है और जिस शेप में हमारा हार्ट शेप का डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ऐसे आपको इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। हमने सारे हार्ट शेप में इसी तरीके से सिलाई चला ली है। अब हार्ट शेप में ऐसे हमें बीच में कट करना है और जिस शेप में हमारा फ्रेंड डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें अंदर की साइड से कपड़े की कटिंग कर लेना है। बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड हमें सारे हार्ट शेप की डिज़ाइन की कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड हमने सारे हार्ट शेप की डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। अब अंदर के साइड में ऐसे आपको छोटे-छोटे कट कर देने हैं जिससे हमारा कपड़ा आसानी से फोल्ड हो जाएगा और हमारे डिज़ाइन में कहीं भी सिकुड़न नहीं आएगी। तो ऐसे छोटे-छोटे कट कर लें सारे हार्ट शेप के डिज़ाइन में। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, डिज़ाइन को हम ऐसे उल्टा करेंगे और पीछे की साइड से हम सिंगल कपड़े को कट करेंगे। फ्रेंड दोनों कपड़े को आपको नहीं कट करना है, सिंगल कपड़े को आपको कट करना है। इसे कट करने के बाद अब हम डिज़ाइन को फोल्ड करेंगे। तो ऐसे आप कपड़े को पकड़ेंगे और हार्ट शेप वाले डिज़ाइन के अंदर आपको इसे डालना है ऐसे। अब इसे ऐसे आपको सीधा करना है। ये देखिए हार्ट शेप की डिज़ाइन को फ्रेंड हमने सीधा किया है, लेकिन ऊपर के साइड में नोकीली सी डिज़ाइन को सीधा करने के लिए कोई भी नोकीला सा चीज़ लें, उसकी सहायता से इसे प्रॉपर शेप में सीधा कर लें। ऐसे आपको सीधा करना है फ्रेंड। ये देखिए आप इजीली हार्ट शेप की डिज़ाइन को ऐसे अच्छे से सीधा कर सकते हैं। बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए सारे हार्ट शेप वाले डिज़ाइन को हम सीधा कर लेंगे। तो फ्रेंड हमने सारे डिज़ाइन को सीधा कर लिया है। अब हमें कपड़े को पकड़ के फ्रेंड ऐसे सिलाई चलानी है। तो हम नीचे की साइड में सबसे पहले सिलाई चलाएंगे, फिर यहाँ से हम कपड़े को पकड़ेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो जहाँ जहाँ हमने कट किया है फ्रेंड वहाँ वहाँ कपड़े के ऊपर हमें सिलाई चला देनी है। सिलाई चलाते समय फ्रेंड इस बात का ध्यान रखें कि जिस कलर का आपका कपड़ा है बिल्कुल उसी कलर का आपका धागा भी होना चाहिए। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड एक लंबा सा चौड़ा सा कागज़ लेंगे और चौकोर शेप में ढेर सारा कटा हुआ ऐसा कपड़ा लेंगे। तो फ्रेंड कपड़े को ऐसे फोल्ड करके कागज़ के किनारे के साइड में हमें यहाँ लगाना है।
अब दूसरा कपड़ा लेंगे, इसे ऐसे फोल्ड करके पहले वाले डिज़ाइन के नीचे हम ऐसे लगाएंगे थोड़ी दूरी पे। अब तीसरे कपड़े को लेंगे, इसे फोल्ड करते हुए दूसरे वाले डिज़ाइन के थोड़ी दूरी पे हम ऐसे लगाएंगे। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड अब हमें क्या करना है, कपड़े को हमें फोल्ड करते हुए दूसरे साइड में हमें लगाना है, लेकिन पहले वाले डिज़ाइन में ज्वाइंट करते हुए। तो यहाँ पे हम ऐसे डिज़ाइन को ज्वाइंट करेंगे और इसके ऊपर लगा लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड जो हमारा हार्ट शेप वाला डिज़ाइन है उसके नीचे हम डिज़ाइन को ऐसे लगाएंगे और जिस शेप में फ्रेंड हमारा हार्ट शेप है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब फ्रेंड एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे, कपड़े की चौड़ाई डेढ़ इंच है। इसे हार्ट शेप के बगल में ऐसे फोल्ड करके लगाना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेना है। इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हम दूसरे साइड में भी कपड़े को लगाकर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद नीचे के साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हम आस्तीन का कपड़ा लेंगे। आस्तीन के कपड़े को आपको यहाँ से बीच में से फोल्ड करना है। बीच में से फोल्ड करने के बाद डिज़ाइन के ऊपर ऐसे लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चलाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखिए कि कपड़े को आपको टाइटली खींचना है, जिससे आपके डिज़ाइन में फिनिशिंग आएगा और आपका सिलाई भी परफेक्ट चलेगा। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड हमने दूसरे साइड में भी आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लिया है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम आस्तीन के कपड़े में फ्रेंड नीचे के साइड में पट्टी लगाएंगे। तो उसके लिए हम आस्तीन के कपड़े को उल्टा करेंगे और डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबे से कपड़े को यहाँ पे ऐसे लगाएंगे और इसके किनारे के साइड में हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है। धागे को कट करने के बाद आस्तीन के कपड़े को सीधा करेंगे और यहाँ से कपड़े को फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड हमें डिज़ाइन में दो कलर का बटन लगाना है। तो हमें डिज़ाइन में यहाँ पे ऐसे दो कलर का बटन लगा के डिज़ाइन को तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड आपको हमारा डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching my video.